मेरे आज की सुबा की सुरुवात होती है इस्वर भाई के इस बंदर जैसे चैरे से और ये अपने चैरे को ऐसे चुपा रहे है जैसे कोई नई नविली दुलान हो और इधर मैं अभी डांस का किताब जीतने ही वाला था तब तक मेरे मन में ख्याल आया कि आज हम लोग जाएंगे नहर पे नहाने के लिए और क्या फिर मैं चल दिया इस्वर भाई के पास और इस्वर भाई अभी नास्ता कर रहे है जैसे कि 100 सालों से कुछ खाए नहीं और फिर हम दोनों चल दिये टिल्लू भाई के पास और यहाँ पे टिल्लू भाई कई सालों से हमारा वेट कर रहे है फिर हम चल देते हैं नहर की तरफ और फाइनली हम लोग पहुच गए पूल पर फिर हम लोग इस चिल्चिलाती हुई धूप को नजर अंदाज करते हुए थोड़ा इधर उधर घूमें तिल्लू भाई को रहा नहीं गया और कूद गए पानी में और इधर मैं एक दो पोज मारने की कोशिस की और फिर क्या पहुच गे पानी में तैरने और ये क्या टिल्लू भाई तैरने तो आती नहीं चले पानी में डांस करने और गाई स्विमिंग करने में बहुत मज़ा आया और लास्ट में मैंने सबको एक चैलेंज दिया कि जो कोई भी पानी में छलांग लागा कर तैरते हुए सबसे दूर तक जाएगा उसको मिलेगा गोल्ड मेडल और क्या उलम्पिक गेम की तरह सबने पानी में छलांग लगा दी और फिर कोई भी दूर तक नहीं गया सब के सब वहीं पे रह गए मिलते हैं नेक्स ब्लॉग में तब तक के लिए बाई बाई टेक के यार